चिराग पासवान अब सीधे तौर पर तेजस्वी यादव को चैलेंज कर रहे। पिछले लगभग एक महीने की अगर आप राजनीति पर गौर करेंगे तो चिराग पासवान जो तेजस्वी यादव को कुछ नहीं बोलते थे, नीतीश कुमार को वह बोलते थे, वो अब यादवों को लेकर लालू यादव हो, तेजस्वी यादव हो, इन दोनों पर बोलते हैं, इन दोनों को रगड़ कर रख देते हैं। चिराग पासवान जातिगत जनगणना पर जब बोलते हैं तब वो साफ तौर पर कहना चाहते हैं कि यादवों का जनसंख्या तेजस्वी यादव ने बढ़ा दिया। अब इसके बाद अगर आप गौर करेंगे तो चिराग पासवान एक अस्पताल में जाते हैं, वहां पर डॉक्टर नहीं रहता और स्वास्थ्य को लेकर सीधे तौर पर वो जब सवाल उठाते हैं तो इसका सीधा मतलब तेजस्वी यादव पर होता है और तेजस्वी यादव पर सवाल उठाना चिराग पासवान के लिए कोई गलत इसलिए नहीं है क्योंकि चिराग पासवान इनके विरोधी हैं। लेकिन सवाल यह है कि पिछले एक महीने में अब ऐसा हो रहा है, इसके पहले चिराग पासवान तेजस्वी को लेकर बड़े सॉफ्ट दिखाई देते थे। आगे इसी पर चर्चा करेंगे कि अब चिराग पासवान ने अपने तरफ से दो दो हाथ करने का ऐलान कर दिया है। आगे बातचीत करने से पहले हमारा परिचय। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। कहानी की शुरुआत तो लंबे अरसे से हो चुकी है, जब चिराग पासवान और तेजस्वी यादव का रास्ता एकदम अलग हो गया, जब पता चल गया कि अब चिराग पासवान एनडीए के ही साथ रहेंगे, तब उसके बाद चिराग पासवान ने तेजस्वी यादव के ऊपर बोलना शुरू किया। अगर आप गौर करेंगे तो जातिगत जनगणना के मुद्दे पर चिराग पासवान ने यादवों की जनसंख्या को लेकर तेजस्वी यादव पर सवाल उठाया और सीधे तौर पर आरोप भी लगा दिया कि पासवानों का जनसंख्या जानबूझकर कम कर दिया गया। यह चिराग पासवान का पहला, आप कहिए कि डायरेक्ट तौर पर तेजस्वी यादव पर निशाना था। अब इसके बाद जब बात आया, नीतीश कुमार ने कहा कि हमको विशेष राज्य का दर्जा चाहिए, तब चिराग पासवान ने कहा कि 34-35 साल से ये लोग बर्बाद कर रहे हैं बिहार को और अब इनको विशेष राज्य के दर्जे की याद आ रही है। अब 34 और 35 साल में लालू यादव और राबड़ी देवी का भी कार्यकाल जोड़कर चिराग पासवान ने कहा, मतलब कि कल तक चिराग केवल नीतीश कुमार पर सवाल उठाते थे, अब सीधे तौर पर वो तेजस्वी और लालू यादव तक को नहीं छोड़ते, लालू यादव को भी डायरेक्ट चैलेंज कर रहे। अब इसके बाद ताड़ी को लेकर ताड़ी को लेकर चिराग पासवान कहते हैं कि ताड़ी बेचने वाला इतना बड़ा अपराधी हो जाता है कि वो जेल भेजा जाता है और जो बड़ा बड़ा माफिया है शराब का वो आराम से बाहर घूम रहा है, उसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होती। और चिराग पासवान का यह कहना भी सीधे तौर पर जेडीयू और आरजेडी के सरकार पर सवाल उठाना था। फिलहाल चिराग पासवान ने अपने राजनीति को धारधार तरीके से तेजस्वी यादव के खिलाफ कर लिया है। मतलब कि कल तो कल तक वो विरोध में थे, लेकिन मुख्यतः उनके विरोध में नीतीश कुमार निशाने पर थे। लेकिन अब थोड़ा सा चिराग पासवान ने तेजस्वी यादव को सीधे तौर पर आड़ो आड़े हाथों लेना शुरू कर दिया है और अब कहा जा रहा है कि यह पूरी की पूरी राजनीति 2024 और 2025 के लिए तैयारी है। मतलब कि 2024 और 2025 में अगर युवा बनाम युवा चेहरे की बात आएगी तो एक तरफ चिराग पासवान भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़े रहेंगे, जो तेजस्वी यादव को मुंह तोड़ जवाब देंगे, तेजस्वी यादव को हर कदम पर रोकने के लिए प्रयास करेंगे। और दूसरी तरफ से तेजस्वी यादव, जिनकी पार्टी राष्ट्रीय जनता दल इस राज्य की सबसे बड़ी पार्टी मौजूदा वक्त में है, सबसे ज्यादा विधायक जिसके पास विधानसभा में है, और इस वक्त पर युवा बनाम युवा, मतलब कि चिराग बनाम तेजस्वी की चर्चा बड़ी तेज है। आगे देखते रहिए कि यह जो तमाम चीजें हो रही हैं वो कहां तक आगे बढ़ती हैं। आगे जो भी और तमाम जानकारी आएगी सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। और चिराग का सीधे अब तेजस्वी को चैलेंज करना, लालू यादव पर सवाल उठा देना, आपकी इस पर क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो वहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।